अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से करने सबस्क्राइब और वीडियो को कर दें लाइक आज हम बनाने लगे हैं बहुती स्पाइसी सी मज़ेदार स्पगेटी कुछ स्पेशल टिप्स के लिए वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा अब बढ़ते हैं जल्दी से अपनी स्पाइसी स्पेगेटी की वीडियो की तरफ अबसे पहले पैन में शामल कर लेंगे आदा कब से थोड़ा सा कम तेल और इसमें डालेंगे दो खाने के चमच अज़क लेसिन का पेस्ट इसको दो मिनट तक अच्छी तरहां से फ्राइ कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें शामल करेंगे कीमा हमने यहां पर 500 ग्राम कीमे का इस्तमाल किया है फिर डालेंगे नमक हस्पे जाइका एक चाय का चमच लान मिर्च पाउडर या फिर हस्पे जरूरत दो खाने के चमच काली मिर्च पाउडर अब हम इसमें शामल करेंगे तीन खाने के चमच सोय सौस सोय सौस या फिर चिली सौस के बगएर मैकराणी में वो जाइका कभी भी नहीं आता इन सब चीजों को हम बहुत अच्छी तरहां से पहले मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें शामल करेंगे तीन खाने के चमच चिली सौस उसके बाद हम इसमें शामल करेंगे तकरीबन एक कप टोमेटो कैचप और उसके बाद हम इसमें डालेंगे आदा कप चिली गारलिक सौस क्योंकि ये spicy macaroni है और अगर आपकी spice tolerance जादा है तो आप इन चीजों की मिकदार जादा भी कर सकते हैं जब हम इसमें सबजियां शामल करना शुरू करेंगे जिसमें हमने डाला है एक कप गाजर, आदा कप शिमला मेर्च और एक कप बंगोबी आप चाहें तो इसमें अपनी मर्जी की सबजियां भी शामल कर सकते हैं सबजियां शामल कर देने के बाद हम पहले इसको अच्छी तरह से mix करेंगे और उसके बाद तब तक पकाएंगे जब तक ये थोड़ी सी नर्म नहीं हो जाती क्योंकि हम इसमें सॉसेज अलरेडी डाल चुके हैं तो हमें मजीद पानी शामल करने की जरूरत नहीं है सबजियों को सॉफ्ट करने के लिए अब हम इसमें शामल करेंगे एक चौथाई ग्लास पानी किसी भी किसम की स्पगेटी या मैकराणी बनाते हुए जब आप उसको शामल करने लगें तो पहले पानी डाल लें इससे ये फाइदा होता है कि कभी भी आपकी स्पगेटी या मैकराणी अकरती नहीं है हमने यहाँ पर ली है एक पुरा पाकिट स्पगेटी बॉल कर लिया था और आधा पैकेट हमने इसमें मैकराणी बॉil करके शामिल की है हम अच्छे से इन दोनों ही चीजों की लेयर इसके उपर लगा देंगे और फिर बहुत ही अच्छी तरहां से इसको मिक्स कर लेंगे सारे मसाले के साथ स्पगेटी और मेकरोनी को अच्छी तरहां से मिक्स कर देने के बाद हम इसे ढख कर दम पर रखतेंगे तकरीबन 10 मिनिट के लिए और यूं हो जाएगी फटा फट आपकी मज़दार स्पाइसी स्पगेटी तैयार अगर आपका कुछ स्पाइसी खाने का दिल चा रहा है पर आप जादा मेहनत नहीं करना चाते तो ये आपकी गो टू डिश होगी बच्चों के लंज बॉक्स के लिए भी ये एक पहतेजीन आइडिया है उमीद करती हूँ कि आपको हमारी आज की ये मज़दार और स्पाइसी रेसिपी बहुत पसंदाई होगी वीडियो को लाइक करें दोस्तों हिबाबों के साथ शेयर करें मिलते हैं एक चोटी सी ब्रेक के बाद अला हाफिस